मुर्खता रंगलाई यह तुम मुझे दे दो इसके बदले मैं तुम्हें 20 रुपए दूँगा हाल को समझ गया कि जरूर यह कोई उपयोग चीज है वरना यह आदमी इसे इतनी कीमत दे कर करिदने को तैयर क्यों होता इसलिए वह जोहरी से बोला 20 रुपए बस आप तो बहुत कम दाम दे रहे हैं कम से कम 30 रुपए दे दो पागल मत बनो जोहरी बोला कांच के सिर्छ छोटे से टुकडे के भला 30 रुपए कौन देगा चलो 25 ले लो पर हाल को अपने बात से तस में मस नहुआ वह बढ़ी तसक के बोला 30 रुपए से एक कोड़ भी कम नहीं होगी जोहरी ने सोचा इस सुनसाना जंगल में इसे दूसरा कौन मिलेगा जो इसे इतना दाम देगा इसलिए उसे समझाते हुए बोला लालच मत करो अभी मैं पार के गाउ में जा रहा हूं इस बीच तुम सोच लो 25 रुपए लेने हो तो मैं तैयार हूं वैसे इसके अगर कोई तुम्हें 10 रुपए भी दे दे तो गनी मत समझना जोहरी को उस गाउ में ज्यादा वक्त नहीं लगा वह लवटा तो हालको उसे बोला अब समझ में आ गया ना यह लो 25 रुपए और वह मुझे दे दो वक्त हाथ से निकल गया तो पच्छता होगे पर मैंने तो उसे बेच दिया है हालको ने बिना ज्यादा सोचे उत्तर दिया बेच दिया है जोहरी दंग रह गया कितने में 100 रुपए में हालको ने मासूमियत से जवाब दिया मुर्ख हो जोहरी एकायक बोला वह तो 10,000 रुपए की कीमत का एक कीमती हीरा था तो आप महा मुर्ख है हालको ने तड़ाक से जवाब दिया कैसे जोहरी ने हैरत दिखाई आपने 5 रुपए बचाने की खातिर 10,000 रुपए का हीरा गवा दिया हालको का उत्तर सुनकर जोहरी अपना सामुह लेकर वहाँ से चलता बना